जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 5 मार्च 2021 शुक्रवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रह नक्षत्रों के प्रभाव से आज 12 में से 8 राशि वालों को कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता के योग हैं। वहीं अन्य राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज माघ मास कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि है, शुक्रवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत अनुराधा नक्षत्र से होगी और वृश्चिक राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। और आज राहु काल रहेगा दिन के ग्यारह बज के पाँच मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के बत्तीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो राहु काल के दौरान कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य आरंभ आप नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से बचें। आज दिशाशूल रहेगा पश्चिम दिशा में, तो आज के दिन आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य शुरू नहीं करें। पश्चिम दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के नौ मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के छप्पन मिनट तक सर्वश्रेष्ठ समय रहेगा। तो इस समय अवधि में आप किसी भी शुभ नए व मांगलिक कार्य की शुरुआत कर सकते हैं या किसी भी वस्तु की खरीदारी करना चाहते हैं तो इस समय अवधि में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। जिन लोगों की परीक्षा या प्रतियोगिता परीक्षा आने वाली है उन्हें आज पढ़ाई लिखाई पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। जितनी लगन से आप मेहनत करेंगे उतने ही अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे। व्यापारी वर्ग को भी आज मेहनत करने से अच्छे परिणाम मिलेंगे और आज किसी कारणवश आपको खुद पर कंट्रोल करना पड़ सकता है। अपने मन पर कंट्रोल करेंगे तो दिन आपके लिए काफी अनुकूल रहेगा और कई लोगों के ऊपर आज आलस्य हावी हो सकता है। आपकी परेशानी का कारण छोटी मोटी टेंशन हो सकती है। आज अधिक तनाव लेने से आपको बचना चाहिए। तनाव मुक्त रह करके काम करेंगे तो कार्य क्षेत्र में अच्छी उन्नति प्राप्त करेंगे। और शाम के वक्त घर में अधिक से अधिक समय बिताने से घर वालों के लिए अच्छा माहौल रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात देवी लक्ष्मी जी के समक्ष लाल पुष्प अर्पित करके ओम महालक्ष्मी नमः इस महामंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। इससे कार्यक्षेत्र में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज दिन भर काफी व्यस्तता आपकी रहेगी। शाम तक कोई अच्छी खबर आपको सुनने को मिल सकती है और आज आप फायदे में भी रहेंगे। प्रोफेशनल मामले में सावधानी बरतने से होने वाले नुकसान से आप बच पाएंगे और इन्वेस्टमेंट के मामले में आज आपको विशेष फायदा मिल पाएगा। कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। शेयर मार्केट आदि में निवेश करना भी आज आपके लिए ठीक रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ छिहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस उपाय को करना चाहिए। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता लक्ष्मी जी को खीर का भोग अर्पित करें और ओम श्री महालक्ष्मी नमः इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन एक्साइटमेंट से बाहर रहेगा, उत्साह ज्यादा रहेगा। दोपहर तक कोई अच्छा काल आपकी खुशी का कारण हो सकता है या कोई अच्छा संदेश आपको मिल सकता है। विद्यार्थी वर्ग अपना ज्यादा से ज्यादा समय पढ़ाई लिखाई में लगाए तो आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे और बिजनेसमैन अपने धंधे में नई तकनीकें अपना सकेंगे, आपको काफी फायदा मिलेगा। लाभ का प्रबल योग आपके लिए बन रहा है, आर्थिक लाभ भी आपको मिलेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको देवी लक्ष्मी जी के निमित्त विशेष उपाय प्रातःकाल स्नान करने के बाद करना चाहिए कि प्रातः स्नान करने के पश्चात देवी लक्ष्मी जी को अनार का फल और अनार का पुष्प अर्पित करें और ओम धनदाय नमः इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए स्पेशल साबित हो, हो सकता है। किसी एक ही तरकीब पर काम करना आपके लिए काफी फायदेमंद होगा। आज कोई रिस्क वाला कदम आपको उठाने से बचना चाहिए और परिवार में मौजूद आपके विरोधी फिलहाल कुछ समय तक सिर नहीं उठा पाएंगे। विरोधी आज आपके परास्त होंगे, लेकिन फिर भी आज आपको सतर्क रह करके कार्य व्यवहार करने की अधिक आवश्यकता रहेगी। लेन देन के मामले में आज विशेष सावधानी बरतें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आज खर्च पर भी नियंत्रण करें तो बेहतर होगा। तो आज आपको भाग्य का साथ साठ प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक एक है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है।
बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको विशेष उपाय इस प्रकार से करना चाहिए। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात देवी लक्ष्मी जी की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, लाल वस्त्र अर्पित करें और ओम श्री महालक्ष्मी नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा व्यतीत होने वाला है। दिल में कोई बात या नया आइडिया हो तो फौरन आगे बढ़ने में आपको फायदा जरूर मिलेगा। रिश्तेदारों से पुराने गिले शिकवे दूर करने का समय है। मित्रों के साथ रहने से ज्यादा फायदा आपको मिलेगा। किसी कारणवश घर वालों से बहसबाजी आज हो सकती है, इसलिए बेहतर होगा कि आप वाणी में माधुर्य बनाए रखें, यानी सभी से प्रेमपूर्ण व्यवहार करें तो दिन आपके लिए काफी अच्छा साबित होगा। वैसे आर्थिक लाभ भी आज आपको होगा। तो आज आपको भाग्य का साथ सतहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता लक्ष्मी जी के सामने पंचमेवा का भोग अर्पित करें, लाल पुष्प अर्पित करें और ओम धनदाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपका दिन काफी व्यस्तता भरा हुआ रहेगा। दिमाग से किए गए काम ज्यादा फायदा आपको दिलवाएंगे, इससे खुशी भी आपकी बढ़ेगी। पुराने समय से चले रही आ रही टेंशन आपकी खत्म होगी, तनाव मुक्त आप रहेंगे। अगर आप दूसरों की मदद करेंगे तो आपकी मदद करने वाले काफी लोग रहेंगे। ईमानदारी से जो भी काम आप करेंगे उसमें अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे। आज आर्थिक लाभ के योग भी आपके लिए बन रहे हैं। तो आज आपको भाग्य का साथ पैंसठ प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता लक्ष्मी जी की मूर्ति को पंचामृत से स्नान करावें और मिठाई का भोग अर्पित करके ओम श्री नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आपको दिन के पहले हिस्से में कोई अच्छा संदेश सुनने को मिल सकता है। कार्य क्षेत्र में साथी भी टीम वर्क से प्रसन्न रहेंगे, संतुष्ट रहेंगे। लेन देन और बिजनेस में खतरा आपको हो सकता है, इसलिए सतर्क होकर के कार्य व्यवहार करें। अपने स्वास्थ्य का ध्यान देने की विशेष आवश्यकता है। आज रोमांस के मामले में दिन काफी अच्छा रहेगा। आपका खर्च आज जरूर बढ़ सकता है। आज खर्च पर नियंत्रण रखेंगे तो अच्छी सेविंग आप कर पाएंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा।
आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के बाद माता लक्ष्मी जी की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, लाल पुष्प लाल चुनरी अर्पित करें, मिठाई का भोग अर्पित करके ओम श्रीम श्री नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि दिन के पहले हिस्से में कुछ मेहनत आपको ज्यादा करना पड़ेगी, लेकिन उसका परिणाम आपको अच्छा मिलेगा और शाम तक मुनाफे के कई अवसर आपके सामने आएंगे। घूमने फिरने के मौके भी जब आते हैं तब आप हमेशा तैयार रहते हैं। ऐसा ही मौका आज आपके लिए आने वाला है। शादी विवाह पार्टी या किसी अच्छे असरदार लोगों से मेल मुलाकात के योग रहेंगे। किसी खास काम की चिंता भी आज आपकी खत्म हो जाएगी। आज तनाव मुक्त रह करके काम करेंगे तो दिन आपके लिए काफी अच्छा साबित होगा। वैसे भाग्य का साथ भी आज आपको मिलेगा और आर्थिक लाभ भी आज आपको मिलने वाला है। तो आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आप प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी की श्रद्धा पूर्वक पूजन करें, कर्पूर से आरती उतारें और श्री लक्ष्मी नारायणाय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपका टाइम काफी अच्छा है, इसका पूरा फायदा आपको उठाना चाहिए। यदि आप नौकरी करते हैं तो ऑफिस में साथियों से बहस में आपको नहीं उलझना चाहिए। आपकी कई इच्छाएं आज पूरी हो सकेगी। घूमने फिरने से कोई जरूरी काम आपका बन सकता है। किसी अभियान में आपकी विजयश्री हो सकती है। फाइनेंस से जुड़े कार्यों में अनुभवी लोगों की सलाह लेना काफी फायदेमंद रहेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी की प्रतिमा को केसर मिले हुए दूध से स्नान करावे और पीली मिठाई का भोग अर्पित करके ओम श्री विष्णु प्रियाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपकी किसी से अनबन नहीं हो, इस बात का विशेष ध्यान रखें। सभी से प्रेम पूर्वक व्यवहार करें। कामकाज में आपकी स्थिति आज बेहतर रहेगी और बिजनेस में मुनाफे के प्रबल योग हैं। साथ ही शादीशुदा जिंदगी में, में तमाम खुशियां प्राप्त होने के योग हैं। दिन भर काम करने लायक बहुत से काम रहेंगे, लेकिन किसे करना है और किसे नहीं करना है यह चयन आज आपको कर लेना चाहिए। जिस कार्य में आपका मन लगे उसी काम को यदि आप करेंगे तो काफी आप सफल रहेंगे। वैसे आर्थिक पक्ष आज आपका मजबूत रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है। शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको विशेष उपाय करना चाहिए। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता लक्ष्मी जी को अनार का फल और अनार का पुष्प अर्पित करना चाहिए और ओम श्री महालक्ष्मी नमः इस महामंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज टीम वर्क से काम करने वाला दिन है। मिलजुल करके किसी काम को करेंगे तो काफी सफल रहेंगे। ऑफिस में अपने साथियों के साथ मिल करके काम करने से अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे और बातचीत से कोई नया फायदे का आइडिया आपके दिमाग में हो सकता है। और मित्रों के लिए कोई तोहफा खरीदते वक्त आपकी जेब का आपको ध्यान रखना चाहिए। आज विशेष करके आपको सतर्क रहने की आवश्यकता ज्यादा रहेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ 90% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 1 है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता लक्ष्मी जी की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। पीली मिठाई का भोग अर्पित करें, कर्पूर से आरती उतारें और ओम श्री महालक्ष्मी नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन काफी धीमा आपके लिए हो सकता है। आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने से आपको काफी फायदा मिलेगा। कोशिश अपनी जारी रखें तो अटके हुए काम आपके बनेंगे। सतर्क होकर के अपने काम में जुड़ जाएं। शायद यह संघर्ष आखिरी दौर हो सकता है। बाहर फिजूल खर्ची करने के बजाय घर वालों के साथ समय व्यतीत करें, क्योंकि आज आपके खर्च ज्यादा हो सकते हैं। आज खर्च पर नियंत्रण रखना आपकी प्राथमिकता होना चाहिए। आज सभी से मिलजुल करके किसी काम को आप करेंगे तो अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे। तो आज आर्थिक पक्ष भी आज आपका उत्तम रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ 90% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 3 है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात देवी लक्ष्मी जी की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। खीर का भोग अर्पित करके कर्पूर से आरती उतारें और ओम धनदाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।